Members का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Members जो है वो मेंबर का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा मेंबर को हम Members कहते हैं और मेंबर जो है वो सदस्य को कहा जाता है, चाहे कोई किसी भी चीज़ का सदस्य है तो उसको उसका मेंबर कहते हैं। जैसे कोई परिवार का सदस्य है तो उसे फैमिली मेंबर कहते हैं और कोई किसी कमेटी का, किसी सभा का सदस्य है तो उसे हम मेंबर ऑफ कमेटी कहते हैं। कोई पार्लियामेंट का सदस्य है यानी कि किसी संसद का सदस्य है तो, तो उसे हम हिंदी में सांसद कहते हैं और इंग्लिश में हम मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहते हैं। तो मेंबर का मतलब हुआ सदस्य, सभासद, अवयव, हिस्सा या इकाई। तो एक से ज़्यादा सदस्यों को सभासदों, अवयवों, हिस्सों या इकाइयों को हम Members कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह 30 सदस्यों की कक्षा में थी तो आप कहेंगे she was in a class of 30 members. She was in a class of 30 members. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसके प्रस्ताव का अधिकांश सदस्यों ने विरोध किया तो आप कहेंगे his motion was opposed by many members. His motion was opposed by many members. या अगर आप ये कहना चाहें कि स्टाफ के सदस्य मुद्दों से परिचित हैं तो आप कहेंगे staff members are conversant with the issues. Staff members are conversant with the issues.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।